Adhyatm Aur Jyotish के तमाम इस कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। देखिए, यहाँ पर एक प्रश्न जो आप तमाम दर्शकों का एक प्रश्न यहाँ पर आ रहा था कि दक्षिणायन में गृह प्रवेश कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ दीपावली और देवशयन एकादशी की बात आती है तो इसमें कई सारे प्रश्न होते हैं। एक तो कई लोगों का मानना है कि नहीं, गृह प्रवेश जो है जब करते हैं तो उसके बाद पहला त्योहार होली नहीं आना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं उसमें दीपावली पहला त्योहार शुभ माना जाता है, या फिर दक्षिणायन की जब बात आती है कि भाई दक्षिणायन है तो दीपावली से पहले कैसे गृह प्रवेश कर सकते हैं, ये कुछ बहुत कंफ्यूजन जो दिमाग में बना रहता है उसको लेकर हम लोग चर्चा करेंगे। हो सकता है आपके दिमाग में भी यही प्रश्न हो। निवेदन ये रहेगा कि पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि ऐसे प्रमाणिक जानकारियां आपको चाहे अध्यात्म की हो, ज्योतिष की हो या वास्तु से संबंधित हो, आपको हमारे कार्यक्रम इस चैनल पर मिलते रहें। देखिए, यहाँ पर दक्षिणायन की बात आती है। जब कई बार हम लोगों से बातचीत करते हैं तो उनके मनोगत भाव को समझने के लिए जैसे संयोग से हम उनको पूछ लेते हैं कि आपको ये किसने बताया कि दक्षिणायन में गृह प्रवेश नहीं होते हैं, दीपावली कब आती है? दक्षिणायन में आती है, आप सबको पता है। और उसी दीपावली में गृह प्रवेश की तो बात छोड़ो, दीपावली में जो विवाह नहीं होते हैं वो कब होते हैं? दीपावली में कर देते हैं लोग, बसंत पंचमी में कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये ऐसे पर्व आते हैं कि जब लोग इन जो है जो विवाह के मुहूर्त नहीं बन रहे उनको भी कर देते हैं। अब बात आती है गृह प्रवेश की, की जो है हम लोग कार्तिक में है, मार्गशीर्ष में है, क्योंकि ये दोनों महीने कब आते हैं? कार्तिक, दीपावली कार्तिक में आती है। और कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष तो चलो छोड़ दो, वो तो बाद में ही आएगा, लेकिन कृष्ण पक्ष में पूरे किसी भी पंचांग में आप देख लीजिए तो मुहूर्त होते हैं। हालांकि जो गृह प्रवेश के मुहूर्तों की बात आती है वहां पर पूरे विधि विधान के साथ जो नियम है, कौन सा नक्षत्र, कौन सा बार, कौन सा तिथि, कौन से लग्न, तो ये सब चीजें मैं आपको हालांकि पहले बता चुका हूं, लेकिन जब बात मास की आती है तो कार्तिक और मार्गशीर्ष ये दोनों ही मास उसमें हैं, किसी भी पंचांग में आप देख लीजिए। तो फिर वो दक्षिणायन वाले कहां से बात आ जाती है? वो दरअसल में क्या है कि आप जब कोई वीडियोस देखते हैं लोगों की तो उसमें क्या होता है, उसमें लिखा है कि दक्ष उत्तरायण में होना चाहिए। और संयोग की बात है, बहुत मजे की बात है, आप देखिए उन कार्यक्रमों को तो उसके नीचे जब वो मास बता रहे हो तो उसमें वो कार्तिक भी बता रहे हैं।
तो अब ये बड़ी विचित्र बात है कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि दक्षिणायन में नहीं होगा और एक तरफ आप मास बता रहे हैं कि कार्तिक में भी होगा। तो इसलिए ये बातें कहने में थोड़ा अलग पक्ष है, वीडियो में क्या कह रहे हैं और रियलिटी उसकी क्या है वो बहुत अलग पक्ष हो जाता है। बस मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं आपको कि अगर आप कार्तिक में महीने में गृह प्रवेश कर रहे हैं तो आप निश्चित होकर के करें, किसी प्रकार के भ्रम में ना पड़े। हाँ, मुहूर्त परिपक्व हो, आप उसमें नक्षत्र, बार, तिथि और बहुत महत्वपूर्ण जो हो जाता है वो है लग्न, क्योंकि सर्वे दोषा विनिश्यन्ति लग्न शुद्धि यदा भवेत्। सूक्ति कहती है कि अगर लग्न का शोधन है तो आप तत्काल में अमुहूर्त होने पर भी मुहूर्त कर सकते हैं। ये लग्न शोधन की विशेष वार्ता है। और दूसरा, आपकी राशि पर गोचर चंद्रमा, आपकी राशि से चौथे, आठवें, बारहवें चंद्रमा नहीं होने चाहिए। और ऐसे शुभ समय में आप काम करते हैं तो अमुहूर्त होने पर भी मुहूर्त बन जाता है, क्योंकि मुहूर्त की जो तात्कालिक व्यवस्था है, मान लो कि छह महीने पहले मुहूर्त, ये तो जरूरी नहीं है सब निकाल लें, दो महीने पहले, एक महीने पहले, कुछ ऐसे विधिज्ञ लोग होते हैं जो उसके लिए समझते हैं और व्यवस्था बनाते हैं। बहुत सारे लोगों को तो तत्काल में काम करने पड़ते हैं और बहुत सारे ज्यादा काम ऐसे हैं कि जो तत्काल में ही करने पड़ते हैं। इसलिए दो चीजें वहां पर देखी जाती है मुहूर्त में। और मुहूर्त पूरे दिन भर का नहीं होता। कई लोग सोचते दस तारीख का मुहूर्त है, दस में पूरे करते रहो, बारह तारीख का मुहूर्त है पूरे दिन भर, नहीं। मुहूर्त का मतलब ही होता है दो घटी, चौबीस घटी का एक जो है मुहूर्त होता है, यानी अड़तालीस मिनट का, सॉरी अड़तालीस मिनट का दो घटी का एक मुहूर्त, एक घटी में चौबीस मिनट, तो अड़तालीस घटी का यानी लगभग घंटे भर से भी कम समय का जो मुहूर्त है उसमें काम को करना चाहिए। तो आप निश्चित होके, चाहे आप कार्तिक में कर रहे हैं या मार्गशीर्ष में कर रहे हैं, आप निश्चित होके करें और इन नियमों को फॉलो करें। यदि आप कहीं पर भी भारतवर्ष के अंदर आप अपने यहाँ किसी प्रकार का अनुष्ठान, पूजा पाठ या गृह प्रवेश या ज्योतिषीय परामर्श आप लेना चाहते हैं तो जो लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं आप उन पर संपर्क कर सकते हैं और विधि विधान के साथ अपने कार्यक्रमों को संपन्न करा सकते हैं। फिलहाल बने रहे और हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।